आप सभी दर्शकों का स्वागत है इस नई वीडियो में, जहां पर हम सीखते भी हैं और पैसा भी कमाते हैं। आइए चलकर जानें, अब अपर सर्किट शुरू हो गया है तो आगे की क्या प्रक्रिया होगी, कितना टाइम तक ये अपर सर्किट चल सकता है और आने वाले समय में हमें क्या करना चाहिए इस स्टॉक पर। पूरा विश्लेषण करेंगे और साथ में बताएंगे भी कि आपको ये जो अपर सर्किट चल रहा है और जो डिफरेंस है सारे ग्रुप की कंपनीज और वर्सेस Future Retail, वो कितने दिन तक सस्टेन कर पाएगा अपर सर्किट, क्योंकि फ्यूचर ग्रुप में सारे कंपनीज पांच परसेंट का सर्किट है, वहीं पर Future Retail बीस परसेंट का सर्किट है। यही इसी यही एक वजह थी जहां हमने सबसे ज्यादा स्ट्रेस आपको दिया था कि Future Retail को खरीदिए। आइए चलकर आज का चार्ट देखते हैं। अभी लाइव मार्केट को देख रहे हैं हम लोग, तो हम बताते हैं क्या हो रहा है वहां पर। तो देखिए, अगर आप सबसे पहले आज का चार्ट देखेंगे तो क्लियर कट इंडिकेशन आया है, अपॉर्चुनिटी भी मिली है। हमने जैसा अपने पिछले वीडियो में बताया था कि आप खरीदिएगा इसको ताकि आपके राउंड फिगर हो जाए, या फिर आपको अगर एक्यूमुलेशन करना है तो इसको खरीद सकते हैं आप। जो आपने खरीदा होगा तो अच्छी बात है। यहाँ पर अगर आपने आप खरीदना मिस कर दिया है तो आगे आने वाले समय में भी आप इसको अपॉर्चुनिटी लगा के खरीद सकते हैं, पर आगे की लिमिटेड क्वांटिटी कम हो जाएगी। अब मंडे को ही खरीदने का एक दिन था जिसमें अच्छी अपॉर्चुनिटी आपको मिल सकती थी। आपको हो सकता है कि एक सौ पचास, एक सौ पचपन के आसपास ही मिल गया हो। यहाँ पर हम दिखाएंगे क्यों कह रहे हैं हम आपको, ये बहुत आसान था आज खरीदना इसको यहाँ पर एडिशनल डील के बाद में भी। अब अगर हम बात करें उसी के साथ में एफईएल की, तो एफईएल भी अपर सर्किट में चला है, पर इसमें भी अपॉर्चुनिटी मिली थी एफईएल में भी खरीदने के लिए। देखिए यहाँ पर हम दोनों में दिखाते हैं आपको, पांच मिनट का चार्ट अगर दिखाएंगे तो आपको समझ में आएगा कि क्यों हम बोल रहे हैं ऐसा। ये देखिए, पहली पांच मिनट में इसमें मिला है पर अपर सर्किट लग गया है इसमें, पर एफईएल में, सॉरी Future Retail में काफी लंबा टाइम था आपके पास में खरीदने का। यहां पर देखिए, अगर आपने खरीदा होगा तो पहली एक मिनट में ही हर बार कुछ ना कुछ खरीदा जा रहा है। यहाँ पर देखिए, ये देखो, अगर आपने यहां से देखा तो आपको समझ में आएगा कि इन सारे के सारे स्टॉक्स में अब अपर सर्किट कंटिन्यू रहेगा जब तक इनकी लिमिट जो हमने बताई है हर स्टॉक में चली जाए, क्योंकि ये पांच परसेंट है तो सिर्फ आपको पहली मिनट में ही खरीद सकते हैं। यहाँ पर आई आपको क्या करना है, आपको इफेक्टिवली नौ बजे से पहले, नौ बजे जैसे ही मार्केट खुलता है एग्जैक्टली उस टाइम पर आपको ऑर्डर डालना है और अपर लिमिट पर ऑर्डर डालना है इसमें। पर वहीं पे अगर आप Future Retail में खरीदना चाहते हैं तो Future Retail में आपके पास अपॉर्चुनिटी थी। हम दिखाते हैं कैसे बोल रहे हैं हम लोग। ये देखिए, अगर हम यहाँ पर इसको तीन मिनट का चार्ट भी दिखाएं, इसमें आपको क्लियर दिखाई देगा कि यहाँ पे बहुत अपॉर्चुनिटी मिली। देखिए कितनी देर तक इसने करीब करीब सुबह के दस बजे तक ये अपर सर्किट नहीं लगा इसमें। तो आपको यहाँ पर सारी की सारी अपॉर्चुनिटी थी जिसमें आप खरीद सकते थे पूरा का पूरा लेवल, और ये आपने खरीदना भी चाहिए था क्योंकि हमने दो चीजें बोली थी। अगर आपके पास राउंड नंबर नहीं है तो राउंड नंबर कीजिए टेन के फिगर में, या फिर आपको एडिशनल क्वांटिटी खरीदनी है तो यहाँ पर आप मंडे की मॉर्निंग में खरीद सकते हैं, जो कि आपको बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी मिली होगी दोस्तों। अगर खरीदा है तो बताइएगा।
अगर आपका पोर्टफोलियो पांच परसेंट से ज्यादा है तो फिर आप उसको अवॉइड कीजिएगा, वो फिर आपकी रिस्क, रिस्क बेस्ड स्ट्रेटेजी आपको अपना करना है जैसे आपको करना है। अब हम चलकर जरा देखते हैं रिलायंस ने क्या किया है आज। अगर रिलायंस की बात करें तो रिलायंस भी एक पॉजिटिव टेरिटरी में खुला है आज, देखिए, और खुलने के बाद उसने थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग शुरू कर दी है। अगर हम यहाँ पर अब इसका आपको चार्ट दिखाएं तीन मिनट का, तो ये देखिए तीन मिनट के चार्ट में इसने पिछले शुरू में पॉजिटिव खुला और फिर एक नेगेटिव कैंडल बनाई। ओवरऑल दिन पॉजिटिव है, पर पॉजिटिव खुलने के बाद में थोड़ा सा नेगेटिव आ रहा है क्योंकि मार्केट पे थोड़ा सा प्रेशर है। आपको ये भी समझना है कि मार्केट, क्योंकि फ्यूचर ग्रुप तो न्यूज बेस का स्टॉक है, सारे के सारे अपर सर्किट है वो, पर जो और स्टॉक है उनका मार्केट के ऊपर बहुत फर्क पड़ता है और मार्केट थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग मोड में लग रहा है आज के हिसाब से, जैसा लग रहा है। देखेंगे आगे कैसा होगा, पर अभी के हिसाब से ये थोड़ा सा नेगेटिव चल रहा है यहाँ पर। अगर आप निफ्टी की कार्रवाई देखें तो निफ्टी की कारोबार आज पॉजिटिव खुला है और निफ्टी में करीब करीब आपका पंद्रह पॉइंट के ऊपर चल रहा है अभी ये काम यहाँ पर। वहीं पे अगर हम देखें इसका चैनल जो बना था, जैसा हमने बताया था कि इसका चैनल बना हुआ है Future Retail का, वो अब ब्रेक हो गया है और ऊपर चला गया चैनल के, तो एक बहुत अच्छा पॉजिटिव आउटब्रेक मिला है। अब इसको दूसरे एंगल से देखना पड़ेगा एनालिसिस करने के लिए, जो हम आपको बताएंगे। और देखिए सुबह के टाइम पे ही वॉल्यूम अब पिछली बार से सबसे ज्यादा वॉल्यूम आ गया, तो ये कंफर्मेशन है यहाँ पर फर्दर कि आगे आने वाले टाइम में ये कंटिन्यू रहेगा। डील मार्केट को बहुत अच्छी लगी है, जिसकी वजह से मार्केट ने उसको थम्स अप दिया और twenty percent circuit upper circuit पे बंद हुआ है ये स्टॉक। तो बहुत अच्छी न्यूज है स्टॉक के लिए। अगर आपको एक बार समरी करें कि हमने क्या-क्या देखा है अभी तक डील के हिसाब से, तो फ्यूचर ग्रुप की सारी कंपनीज को रिटेल सेगमेंट को खरीदा जा रहा है रिलायंस के द्वारा, और जो डील हो रही है ये, ये इफेक्टिवली चौबीस हजार करोड़ के आसपास की डील है और हमारे हिसाब से पांचों मार्केट कंपनीज की मार्केट कैपिटलाइजेशन डबल हो जाएगी। उसका कैलकुलेशन ऐसे था कि थर्टीन परसेंट स्टेक जो इसको दिया गया है वो दो two thousand seven hundred ninety eight का है और मर्ज कैलकुलेशन जो हो रही है, मर्ज एफईएल की वैल्यूएशन, वो इक्कीस हजार पांच सौ करोड़ के आसपास हो रही है। हमने जो बताया था वो करीब बाईस हजार के आसपास बताया था अप्रोक्सीमेटली, तो उसके काफी क्लोज है। अब रिटेल क्यों इतना इंटरेस्टेड है रिलायंस को, आपको एक बहुत अच्छी चीज समझाते हैं, आप समझिएगा इसको बिजनेस को। Even though Reliance already retail segment में है, पर उसका जो ज्यादातर रिवेन्यू है, अस्सी परसेंट रिवेन्यू जो है उसका वो इलेक्ट्रॉनिक्स एंड व्हाइट गुड्स से आता है। तो उसकी वजह से जो मेन सेगमेंट है जहां पे हम लोग ग्रोथ देख रहे हैं रिटेल में, वो है क्लोथिंग सेगमेंट एंड आपका एफएमसीजी सेगमेंट। उसमें रिलायंस का रिवेन्यू सिर्फ दस परसेंट आता है। तो ये एक अच्छी बात नहीं है रिलायंस के लिए कि जो सबसे ज्यादा ग्रोइंग मार्केट है उसमें आपका सिर्फ दस परसेंट का रिवेन्यू आता है। इसलिए उसने फ्यूचर ग्रुप को एक्वायर किया है ताकि वो ऑर्गेनिकली प्लस एक्विजिशन के साथ में अपना रिटेल किंग बन सके। अब इसकी चलते हुए इससे उसको पच्चीस परसेंट रिवेन्यू इंक्रीमेंट होगा इसके साथ में। इवन दो स्टोर्स केवल एक हजार छह सौ पचास ऐड हुए हैं ग्यारह हजार के ऊपर, पर उसको बहुत अच्छा बनेगा। और उसका जो विजन है कि वो वर्ल्ड क्लास यहाँ पर आपको सुपर मार्ट सुपर सेंटर की तरह से देंगे आपको शॉपिंग मॉल, वो उसका सच हो जाएगा। अब यहाँ पर जैसा हमने बताया हमारे कैलकुलेशन की बेसिस पर बाईस हजार करोड़ के आसपास की कंपनी होनी थी एफईएल मर्ज होने के बाद में, और सारी कंपनी की मार्केट कैपिटलाइजेशन डबल हो जानी है इंक्लूडिंग एफईएल।
तो इफेक्टिवली इनका प्राइस जो होगा वो हम आपको बताएंगे, पर अगर आप मोटा मोटा कैलकुलेट करें तो डबल का प्राइस हो जाना चाहिए इनका मार्केट के रेफरेंस में, अगर मार्केट पॉजिटिव रहता है तो। तो जैसा हमने बताया इसके सारे के सारे स्टोर्स है, Big Bazaar, FBB, Food Hall, Easy Day, Nilgiris, Central Brand Factory, ये सारे के सारे एक्टिवली वहां पे है। अगर आप हम हमारे साथ निफ्टी और बैंक निफ्टी की ट्रेड करना चाहते हैं तो please contact us at Bhavnadhir number seven at the rate Gmail dot com. Charges are eight thousand rupees per month, जैसा हमने आज अपनी पोजीशन ऑलरेडी ले लिया और अपने कस्टमर्स को बताया हुआ है। अब अगर हम बात करें आगे Future Retail के रेफरेंस में, तो Future Retail का कुछ और व्यू देखेंगे अभी यहाँ पर, ताकि आपको टेक्निकली अब समझने लगे कि आपको क्या करना है आगे आने वाले समय में। सबसे पहले हम बताते हैं इसका जो एक आरएसआई इंडिकेटर है। आपको आरएसआई को बहुत क्लोजली मॉनिटर करना है, क्योंकि जब तक ये आरएसआई विद इन द लिमिट है तो चलता रहेगा। आज का अगर ये जैसे बंद होता है यहाँ पर तो 75 के आसपास है, तो अभी भी विद इन द लिमिट है, 80 85 तक आराम से जा सकता है, तो कोई दिक्कत नहीं आरएसआई के हिसाब से आगे आने वाले टाइम में अभी के लिए। अब अगर एक और पैरामीटर इसमें ऐड करें तो आपको पता लगेगा बुलिंजर बैंड हमारा one of the favourite band है, जिससे आप पता लगा सकते हैं आगे क्या संभावना हो सकती है। तो बुलिंजर बैंड से ये पता लग जाएगा कि अभी कितनी और ऊपर चल सकता है। तो देखिए अगर यहाँ पर हम इसको थोड़ा सा जूम आउट कर दें तो आपको दिखाई देगा, जब इनिशियली इसकी चल रही थी बात कि इसकी डील हो जाएगी यहाँ पर, ये देखिए यहाँ से इसने चलना शुरू किया था, यहाँ तक गया था, तो इसकी जो विड्थ आ गई थी वो करीब करीब इतनी लंबी विड्थ आ गई थी यहाँ से। तो अभी है, अभी इसके पास कैपेसिटी और एक्सपेंड होने के लिए उतना बड़ा विड्थ नहीं है अभी यहाँ पे, ये अभी विड्थ एक दिन और बढ़ सकता है, तब जाके ये अपने अचीव कर लेगा जो इसका ऑब्जेक्टिव है। कर, कल को जाके ये शायद एक सौ नब्बे, एक सौ बानवे, एक सौ चौरानवे के आसपास बंद होना चाहिए हमारे हिसाब से। अगर मार्केट थोड़ा ढीला रहा तो ये थोड़ा कम रहेगा, पर कल को ये जाकर एक सौ बानवे, एक सौ चौरानवे के आसपास बंद हो जाना चाहिए। हमारा टारगेट 170 का जो हमने बताया था दोस्तों, वो कल आपको मिल जाना चाहिए यहाँ पर हमारे हिसाब से। और हम जैसे भी पोजीशन लेंगे वो हम आपको रेगुलर वीडियो अपलोड करते रहेंगे, आपको बता देंगे उसके साथ में कि आपको करना क्या है यहाँ पर चार्ट्स के बेसिस पर आगे आने वाले टाइम में क्या रहेगा। अभी और विश्लेषण करेंगे इसका टेक्निकल एनालिसिस के साथ में, तो आपको ध्यान रखिए कि इसमें जो एडवांटेज मिलेगा अब इसको फ्यूचर ग्रुप को भी और रिलायंस को, दोनों को एनर्जी मिल रही है, सिनर्जी मिल रही है इसमें। उसमें क्या होगा कि एफएमसीजी जो सेगमेंट है, Future Retail के जो सेगमेंट है, वो सारे के सारे में एग्जिस्टिंग ब्रांड का काम चलेगा, प्लस जो रिलायंस का नेटवर्क है उसमें अच्छा एडवांटेज मिलेगा, और उसके साथ में वो लोग जियो प्लेटफॉर्म के थ्रू अपने प्रोडक्ट भी सेल करेंगे। तो फ्यूचर ग्रुप को भी बहुत फायदा मिल रहा है और रिलायंस को तो ऑफकोर्स फायदा मिल रहा है क्योंकि वो उसने उसको ऑन, ऑन कर लेगा इसका पोर्शन। Future Retail का हमने सबसे बढ़िया बताया था इसमें मार्केट लार्जेस्ट मार्केट कैप है और सबसे इंपॉर्टेंट बात 20% अपर सर्किट है, ये हम शुरू से बोलते आ रहे हैं दोस्तों। और देखिए 20% अपर सर्किट लग गया है इसमें ऑलरेडी, क्योंकि ऑलरेडी अप रन कर चुका है। हमने 100 रुपए के आसपास इसको रिकमेंड किया हुआ है, एक सौ चौसठ के आसपास चल रहा है, एक सौ बासठ के आसपास चल रहा है, तो अच्छा रिटर्न दे दिया है इसने, 60% रिटर्न ऑलरेडी दे दिया है हमारे लेवल से जो हमने बताए हुए हैं यहाँ पर। और टेक्निकली ये स्ट्रॉन्ग तो था ही दोस्तों। दोस्तों वीडियो की इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा। हम चलकर अभी और थोड़ा टेक्निकल एनालिसिस करते हैं नंबर 3 जाने से पहले।
तो अब यहाँ पर अगर हम देखें, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए दोस्तों तो एक बार चैनल को लाइक जरूर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिए। और यहाँ पर एजुकेशन वीडियो हमारे पास बहुत सारे हैं, आप जो चाहे देख सकते हैं अपने टाइम के अकॉर्डिंगली। एक वीडियो की आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि आपको अगर टाइम है पंद्रह मिनट का तो इसको जरूर देखिएगा, इससे आपको बहुत एजुकेशन मिलेगी। Seven mistakes to avoid in market for beginners specially. I hope you will learn from it and you will not make those mistakes. अब आज का अगर हम इसका पंद्रह मिनट का चार्ट की बजाय हम लोग इंट्राडे चार्ट को देखें यहाँ पर, तो देखिए जो इसने काम किया है अभी थोड़ा सा भी अभी रिफ्रेश हो रहे हैं, तो इसको आपको फिर से अपॉर्चुनिटी, देखिए दोस्तों आपको फिर से अपॉर्चुनिटी मिल रही है यहाँ पर। अगर आपने अभी तक नहीं खरीदा है, देखिए जब से हमने रिकॉर्डिंग शुरू की है तब से अपर सर्किट चल रहा था, अभी इसने यहाँ पे आप, आपको रिफ्रेश करके दिखाया है, तो ये एक अपॉर्चुनिटी मिल रही है आपको यहाँ पर, जो कि आपको खरीदने का बहुत अच्छा मौका है। आप खरीदना चाहें तो यहाँ पर खरीद सकते हैं इसको, ये आगे आने वाले टाइम के लिए आपको टारगेट मिला देगा। तो आप राउंड फिगर जरूर कीजिएगा दोस्तों, वरना आप झमेले में पड़ जाएंगे, जो बचे हुए शेयर रहेंगे आपके उसके बेसिस पर। ये हमारे पास बहुत कॉमन क्वेश्चन आ रहा है कि सर हमारे पास सारे शेयर नहीं है पूरे राउंड फिगर में, हम क्या करें? तो आपको सिंपल करना है, आपको अगर आपके पास चौदह शेयर है तो छह शेयर और खरीदिए, अगर आपके पास ग्यारह शेयर है तो नौ शेयर और खरीदिए। शेयर मत बेचिए, शेयर आपको खरीदना है यहाँ पर इस लेवल पर, ताकि आपको राउंड फिगर हो जाए और आपको डील से सबसे ज्यादा बेनिफिट मिले, आपको सीधे के सीधे एफईएल के शेयर कन्वर्ट हो जाएंगे आपके पास में। तो अब अभी अपॉर्चुनिटी है आज खरीदने के लिए दोस्तों, इसको खरीद लीजिए। जैसे ही SEBI का अप्रूवल आएगा तो फिर ये फिर आ, आपको कुछ दिनों के लिए शायद ट्रेडिंग भी इनकी स्टॉप हो जाए, एफईएल में ही फिर ट्रेडिंग होगी जब तक एफईएल आपके पास नहीं आता है वापस। तो आप इसको ध्यान रखिएगा इस बात को कि आने वाले समय में ये अपना टारगेट जो हमने बताया था एक सौ सत्तर का, वो डेफिनेटली अचीव करेगा और इसका कल को ही अचीव कर लेना चाहिए। और इसका जो अपर रेंज रहेगी उसकी हम कैलकुलेशन दूसरी हमने बताई थी आपको करके, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो देख सकते हैं हमारा वीडियो, उसमें बताया गया है कि कहां तक इसकी संभावनाएं हैं जाने के लिए आगे आने वाले समय के लिए। पर अभी के लिए एंजॉय द राइड, ये बहुत अच्छा टाइम है इस ग्रुप के स्टॉक्स में रहने का, चाहे आपके पास कोई सा भी स्टॉक है, कोई भी स्टॉक मत बेचिएगा। और इनका पांच परसेंट का लिमिट है सारे स्टॉक्स में, और इस स्टॉक में पर्टिकुलरली उसमें Future Retail की जो बात कर रहे हैं उसमें करीब करीब बीस परसेंट का लिमिट है यहाँ पर। तो ये अच्छा इंडिकेटर है स्टॉक के रेफरेंस में। अगर आप अपना फ्यूचर के लिए भी इसको रखना चाहते हैं तो एफईएल आपको मिल जाएगा, और हो सकता है आने वाले टाइम में एफईएल का रिलायंस में मर्ज हो जाए। हमसे तीन क्वेश्चन कॉमन पूछे जा रहे हैं हमारे दर्शकों के द्वारा कि सर अगर पहला क्वेश्चन है कि अब रिलायंस ने इसको खरीद लिया, क्या हमें अब रिलायंस के शेयर मिलेंगे? नहीं दोस्तों, अभी आपको सिर्फ एफईएल के शेयर मिलेंगे। अगर आपके पास कोई भी फ्यूचर ग्रुप की कंपनी है तो उन पांचों कंपनी को मर्ज करके वो लोग एफईएल के शेयर दे रहे हैं, जिसके चलते हुए आपको आने वाले टाइम में सारे के सारे कंपनी अगर आपके पास राउंड नंबर है तो एफईएल के शेयर हो जाएंगे वहां पर।
अब अगर पैराबोलिक सार का देखें तो देखिए आज पता लगेगा कि कितनी जंप की है इसने यहाँ पर। तो देखिए एक जंप आ गई है और इंक्रीमेंटल ज्यादा होने लगा यहाँ से। देखिए ये यहाँ से यहाँ जंप किया और इंक्रीमेंटल अच्छा हो गया इसके यहाँ पे, और कल को जाके तो और भी अच्छा होगा क्योंकि आज का इफेक्ट कल आएगा उसमें, तो वो इंक्रीमेंटल काफी ज्यादा होएगा यहाँ पर। तो आपको रिलायंस के शेयर नहीं मिलेंगे इसमें, इसमें ओनली आपको फ्यूचर एंटरप्राइज लिमिटेड एफईएल के शेयर मिलेंगे। दूसरा क्वेश्चन हमारे पास कॉमन आ रहा है कि डेट क्या रहेगी इसकी इफेक्टिव। अभी इफेक्टिव डेट नहीं है, SEBI का जब अप्रूवल आएगा, आ, सारे बोर्ड एक्सचेंज का अप्रूवल हो जाएगा, तब जाके इसकी डेट कंफर्म होगी कि इस तारीख तक। तो आप अभी शेयर खरीद सकते हैं, आपको जो शेयर खरीदना है अपने राउंड फिगर कर लीजिए ताकि आपको फायदा रहे। और लास्ट क्वेश्चन जो हमारे को आ रहा है कि आगे वाले आगे स्टेप्स क्या रहेंगे अब इसके। तो देखिए दोस्तों सिंपल बात है, अगर आपने यहाँ पे कहीं पे भी खरीदा है, जैसा हमारी रिकमेंडेशन थी, हमारा जो एवरेज प्राइस है वो करीब करीब एक सौ आठ रुपए के आसपास है। तो एक सौ आठ रुपए से हमने खरीद के हम अभी भी इसको होल्ड करके रखे हुए हैं। हम डेली वीडियो अपलोड करेंगे, हम अपनी पोजीशन बताते रहेंगे आपको, ताकि आप आराम से अपना, अगर आप हमारे को फॉलो कर रहे हैं तो आप उसको अकॉर्डिंगली अपना बेनिफिट कर सकते हैं वहां पर। तो अभी हम कोई चेंज नहीं कर रहे हैं अपनी पोजीशन में, हमने होल्ड किए हुए हैं, हमारी फिगर राउंड फिगर है और हम लोग उसको आराम से कंटिन्यू करते रहेंगे अपने आने वाले टाइम में। जब हम एग्जिट करेंगे तो हम आपको वीडियो अपलोड करके आपको बता देंगे। अभी हमारे क्लाइंट्स को भी हमने एग्जिट करने के लिए नहीं बोला है, ओनली अगर उनके पास राउंड फिगर नहीं थी तो उनको राउंड फिगर कराया है, इसके अलावा हमने कोई कुछ नहीं उनको बोला है यहाँ पर। तो देखिए अभी थोड़ा छोटा सा पिछले अगर एक मिनट का चार्ट देखा जाए तो छोटा सा एक बार फिर से इसने डिप किया है, 153 तक गया है, 158 तक सॉरी। ये अच्छा अपॉर्चुनिटी है यहाँ पर जिसके पास नहीं है। देखिए चलते चलते हमने जब से हम वीडियो दिखा रहे हैं तब से चलते चलते इसने कम से कम छह सात मिनट के लिए आपको एक अपॉर्चुनिटी दी है कि आप यहाँ पे खरीद सकें। तो ये आपको इस तरह से समझना है दोस्तों कि ये अपॉर्चुनिटीज आपको अच्छी मिल रही है यहाँ पर। जब तक इसका टारगेट नहीं आता है तब तक आप इसको अक्यूमुलेट कर सकते हैं। एक सौ सत्तर का हमने टारगेट क्लियर बताया हुआ है, तो उसमें I don't think किसी को कोई डाउट होना चाहिए कि आगे आने वाले समय में क्या होगा। एक सौ सत्तर का टारगेट इसका डेफिनेटली आएगा, उसके आगे जैसा होगा वो हम आपको कल वीडियो पर अपलोड करके बताएंगे, जैसे भी मार्केट ट्रेंड करता है। पर एक सौ सत्तर का हमारा टारगेट हमें लग रहा है पूरा का पूरा कि कल आ जाएगा। एक दिन का डिले हुआ है, हमने इकतीस तारीख को बोला था, वो इकतीस के बजाय एक को आएगा वो, क्योंकि थोड़ा सर्किट लिमिट को भी हमको रिस्पेक्ट करना होता है। Alright, so these are the main questions which we are getting. अगर आपके पास कोई भी क्वेश्चन है तो बताइए प्लीज, हम उसको आंसर करने की कोशिश करेंगे थ्रू वीडियो। एंड ये deal are subjective to SEBI regulation definitely, जो रेशियो बताया ये है, आपको अकॉर्डिंगली अपने रेशियो के अकॉर्डिंगली आप इसको प्लीज राउंड फिगर कर लीजिए। सारे शेयर आपको दस के राउंड में होने चाहिए आपके पास में। अब और तो बाकी इन्फॉर्मेशन आपको सब दी हुई है। वैल्यू क्रिएशन बहुत ज्यादा हो रही है, सारे के सारे store as it is brand name रहेंगे, कि रिलायंस उनका ब्रांड नहीं चेंज करना चाहता है। और Future Retail जो टेक्निकली अपट्रेंड था ही। Please consult financial advisor before investing in trading. हमारा टारगेट एक सौ सत्तर का कल उम्मीद है आ जाएगा। मैं आशा करता हूं दोस्तों आप यहाँ पर सीख रहे हैं और पैसा भी कमा रहे हैं। आज आपने काफी अच्छा प्रॉफिट किया होगा इसके बेसिस पर। ट्वेंटी परसेंट एक दिन में स्टॉक बढ़ना कोई मजाक बात नहीं होती है, उसको हमने दो महीने से ट्रेड कर रहे हैं। मैं आपके लिए धन्यवाद करता हूं आपका समय के लिए। जय हिंद, जय भारत।